दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको गुड़ खाकर उपर से हलका गर्म पानी पीने के फायदों के बारे में बताने वाले हैं तो वीडियो को ध्यान से देखे क्योंकि यह जानकारी आपके बहुत ही काम आने वाली है जिनके शरीन में खून की कमी है आलस थाकान हमेशा लगे रहती है मोटापा है पेट ही निकल गया है तोंद निकल गई है कमर मोटी हो गई है चांगों की में चर्वी बढ़ गई है जोड़ों वा घुटनों में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, अंद्रूनी कमचोरी है, ताकत में कमी महसुस करते हैं, पेट से जुड़ी बीमारियां रहती है, जैसे कबज, एसड़ी जैसे बीमारी रहती है, किडिनी में पत्री हो गई हो, इमिनिटी कमचोर है, सां हमारे भारत देश में सालों से गुड का पादन किया रहा है और इसका सेवन भी हर घर में होता था लगबग हर घर में गुड बनाया जाता था लेकिन अंगरेजों ने चीनी का प्रोड़क्शन बढ़ाने के लिए गुड बनाने पर रोक लगा दिया जिस वजह से लोग पीनी का इस्तमाल बेलकुल भी बंद करते और उसकी जगा गुड का सेवन करें चीनी से बनी चाय के जगा गुड से बनी चाय कि पियेंगे तो आप हमेश्चा है रहेंगे गुड के अंदर भर्पूर मातरा में होता है और चीनी होती है उसका सेवन इसलिए नहीं करना क्योंकि हमारा ब्लड जो होता है उसका प्यूरिफाइब होना बहुत ही ज़रूरी है यह फासफोरस खोन को साफ करने का काम करता है अगर हमारा खुन साफ होगा तो शरीर में होने वाली बिमारियों से हम खमेशा बचे रहेंगे और हमारे सारे और्गंस हमारे सारे अंद्रूनी अंग जो है वह हेल्दी रहेंगे चली अब जानते हैं श्रीर को स्वस्ते बनाने के लिए गुड़का सेवन कैसे करना है दोस्तों अगर हम सुबह उटकर खाली पेट इतनी मात्रे में गुड़का और आप ऐसा रोज करते हैं तो यह आपको बहुत सारी बीमारियों को जर से खत्म करने में हल्प करेगा एक बात के बस आपको ध्यान रखना है कि बाजार से आपको यह डार्क लर्वाला गुड़ लेके आना है जी यह तामबे कलर का गुड़ है रंग का गुड़ मिलता है परेशान रहते हैं कई दवाईयों को खाने के बाद भी ना दर्द कम होता है और नहीं पत्री बाहर निकलती है ऐसे में आप सुबख खाली पेट गुड़ के साथ हल्का गर्म पानी का सेवन करें और ऐसा लगातार करें किडिनी के पत्री से आप छुटकार अपा सकते हैं क गुड़ आपके लिए बेहदी फादिमंद है इसमें ऐसे गुड़ उपाय जाते हैं जो श्रीर की चर्बी को कम करता है तो मोटाबा कम करने के लिए गुड़ का सेवन कैसे करना है मैं आपको बताता हूं एक ग्लस पानी लेकर गैस पर चड़ा दीजे उसमें लगभग 10 ग दिखेगा आपके फैट आपके चर्बी पिखलते दिखेगी क्योंकि दोस्तों जीरा गुड़ और सौंफ तीनों का कॉंबिनेशन जो है हमारे मेटाबॉलिजम को बुष्ट करता है और शरीर में चर्बी को नहीं बढ़ने देता आप जो कुछ भी खाओगे वह एनरजी मे क्यों करते हैं क्यों गुड़ खाते हैं दोस्तों मजदूर आपसे ज्यादा मैनत करते हैं हम सबसे ज्यादा मैनत करते हैं फिर भी थकते नहीं है इसका मुख्य वजह है कि वह नियमित रूप से गुड़ का सेवन करते हैं तो गुड़ में इतनी ताकत है दोस्तों कि आपक परिशानी से बचने के लिए गुड़ और गर्म पानी का सेवन जरूर करें। गुड़ खाने से दोस्तों हड्डियां मजबूत होती है क्योंकि गुड़ में के साथ साथ फासफोरस होता है जो हड्डियों को मजबूत बनाने में हेल्प करता है। अगर आपको घुटनों में दर्द, कमर में दर्द, चोड़ों में दर्द रहता हो तो एक डेली गुड़ के साथ चोड़ा सा अद्रक का टुकड़ा लीजे और चबा चबा कर खा लीजे और उपर से एक किलास हल्ग का गुर्मोना पानी पी लीजे। इससे बहुत ही अच्छ तंत्र मजबूत होगा तो आप बार-बार बीमार नहीं पड़ेंगे। आप अपने बच्चों को भी गुड़ का सेवन करा सकते हैं। इसका लब फाइदा दोस्तों स्केन के लिए हैं यह स्केन के लिए बहुत अच्छा होता है यह आपके स्कीन को हेल्दी और खाली पेट गुड़ खाकर एक गलास गरम पानी पीते हैं तो पेट में गैस एक पीट दर्द कबज आदी प्रॉलम्स जड़ से खत्म हो जाती है साथी सुबह पेड अच्छे से साफना होने के समस्या भी दूर हो जाती है बहुत ऐसे लोग हैं जिने एक बार में पेट गुड़ खाकर सुबह खाली पेड एक गलास हल्का गुणुना पानी पी लीजे आपका पीट अच्छे साफ होगा और साथ में ही अगर आपको एसीड़ी गैस के समस्या रहती है खाना पचता नहीं है तो खाना खाने के बाद दोपर के खाना खाने के बाद एक टुकड़ा गुड़ और आधा चमच आजवाइन इसे चबा चबा कर खा लें इसे डायेशन आपका अच्छा होगा और कभी भी पाचन समधित कोई समस्या नहीं होगी दोस्तों एक गिलास पाने के साथ गुड़ का सिवन और साथ में आधा चमच आजवाइन खाएंगे इससे आपको गैस के समस्या नहीं होगी गुड़ में काफी मातर में पर्टेक्श्यम पा जाता है जो ब्लड प्रेसर को कंट्रोल रखने में हल्प करता है अगर घर में को ऐसे सदस्य हैं जिनको हाई वीबी के समस्या है ब्लड प्रेसर के दवाई खानी पढ़ती है तो उन्हें के मरीजों के लिए बहुत फ्यादेमंद है इसलिए एलीमिया के पेशेंट को चीनी की जगा गुड़ खाने की सला दी जाती है खास्तोर पर महिलाओं के लिए साथ सेवन बहुत ही जरूरी होता है स्वादिष्ट होने के साथ साथ गुड़ में खुन को सुद्ध करने के ग सुबह उड़ते ही गर्म पाने के साथ गुड़ खाने पर श्रीर में हैपी हार्मून को बढ़ हवा मिलता है और नीद अच्छी आती है रात को दोस्तों कबजी जो है श्रीर के सारी प्रॉल्म की जड़ है आप कबजी की प्रॉल्म को एक हफते में खत्म कर सकते हैं और कब प्रियाओं इया फिर लड़क्यों को प्रियर्ड के दौरान पीठ में दर्द होता है उनके लिए गुड़ और कफ से आराम दिलता था जुकाम के दोरान अगर आप कच्छाच्य नहीं खाना चाहते तो चाय या फिर लड़ू में इसका सीवन कर शकते हैं अगर पुरानी य है तो आप गुड़ का सेवन कर सकते हैं गुड़ दोस्तों कफ दोष्ट को दूर करता है अगर आपको कभी भी कफ हो जाए तो एक ग्लस पानी लीजे उसमें एक डेली गुड़ का डाल दीजिए और साथ में ला लिए आठ से दस तुलसी के पत्ते दो से तीन काली मिर्च का ला लिए और इसे तब तक उबाले जो तक पानी आधना हो जाए और चान कर इस पानी को पी लीजिए सर्दी खांसी जुकाम के समस्या तुरंत ही गायब हो जाएगी दिन में तीन बरसा कीजिए आपको फादर मिलेगा क्योंकि दोस्तों गुड़ के अंदर फासफोरस काफ यहां से जुकाम के समस्या कफ की समस्या तो जैसे मैंने काढ़ा बताया उस काढ़े को बनाकर पीचे आपको तुरंत फादर मिलेगा इस किलाव दोस्तों गुड़ बॉड़ी में टेंप्रेचर को सही रखता है इसमें एंटि अलर्जिक तत्व मौजूद होते हैं इसलिए तो चीनी है तो चीनी की जगा गुड़ का से उनकी जिए गुड़ औस दिये गुड़ों से भरपूर है जैसे कि आपने वीडियो में देखा तो हमारे बड़े बुजुर्ग हमेशा से गुड़ का उपयोग करते आ रहे हैं उन्हें कभी भी डाइबेटी शुगर के समस्या न नमक के जगा हम सोडियों वाला नमक खाना स्टार्ट कर दिये हैं इस वीमारीं को तरफ धकल रहे हैं इसलिए हमें लाइफटाल को चेंज करना होगा कीचन में सारे चीजों को हटाना होगा तो आप चीनी के जगा गुड़ खाए रिफाइंड ऑल के जगा शुद्ध तेल शुद्ध सरसों का तेल खाइंएंमृध फली लेकिन शुद्ध खाएंए फिल्टर वालत बात खाए और नमक तो कम से कम खारहें जितना कम हुसआ को उतना मकौप्यों की चेज़ा आज कि इस वीडियों बस इता ही दोस्तों वीडियो जानकारी कैसे लगए आप हमें कमेंट्स कर बताना और चाहते वीडियो को जरूर् लाइक कर दो जाना आपको इस वीडियो को देखनें के लिए बहुत बहुत कर दो डिए